टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी का ब्रेकप पिछले दो दिनों से चर्चा का विशय बना हुआ है। टाइगर और दिशा के बीच ब्रेकप की वज़ा शादी है। उनके दोस्त के मुताबिक जैकी श्रॉफ और उनकी पत्मी आईशा ने जब से अलग रहना शुरू किया था टाइगर तब से दिशा संग लिवईन रिलेशन में थे। दोनों के रिष्टे को काफी समय हो चुका था और दिशा को लगता था कि अब उन्हें शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन टाइगर अभी शादी के लिए तयार नहीं थे। दिख शा ने टाइगर से इस बारे में बात भी की थी लेकिन हर बार उनका जवाब ना होता था। टाइगर के दोस्त के मुताबिक दिशा ने इस ब्रेकब बहुत ही पॉजिटिव तरीके से लिया है। वह टाइगर से नाराज नहीं है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि कौन जानता है कि कुछ समय बाद दोनों फिर से एक साथ आ जाए। हाल ही में एक इंटर। व्यू में जैकी श्रॉफ ने दोनों के रिष्टे पर चुपी तोड़ी थी। उन्होंने कहा था। टाइगर और दिशा हमेशा से दोस्त है और अब भी है। मैं अब भी उन्हें साथ में बाहर जाते देखता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं अपने बेटे की लव लाइफ पर नजर रखता हूँ। मैं उनकी प्राइवेसी में दखल नहीं देना चाता। लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ बहुत अच्छे दोस्त है। वह काम के अलावा भी एक दूसरे साथ समय बिताना पसंद करते हैं।